नमस्कार, भारतवाणी से मैं कविता सुना रही हूँ आपको श्री राम की कथा, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की कथा, अध्यात्म रामायण के माध्यम से, महर्षि वेद व्यास रचित अध्यात्म रामायण के माध्यम से। आज है नवी कड़ी। पिछली बार हमने देखा था श्री राम का सीता जी से विवाह, धनुष भंग। आज होगी परशुराम जी से भेंट, बालकांड से ही सप्तम सर्ग। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। श्री महादेव उवाच। अथ गच्छति श्रीरामे मैथिलाद्यो जनत्रयम्। निमित्तान्यतिघोराणि ददर्श नृपसत्तमः। नत्वा वसिष्ठं पप्रच्छ किमिदं मुनिपुङ्गव। निमित्तानीह दृश्यन्ते विषमाणि समन्ततः। वसिष्ठस्तमथ प्राह भयमागामि सूच्यते। पुनरप्यभयं ते अद्य शीघ्रमेव भविष्यति। मृगाः प्रदक्षिणं यान्ति पश्य त्वां शुभसूचकाः। इत्येवं वदतस्तस्य ववौ घोरतरो नीलः। मुष्णश्चक्षूंषि सर्वेषां पांसुवृष्टिभिरर्दयन्। ततो व्रजन् ददर्शाग्रे तेजोराशिम् उपस्थितम्। तो श्री महादेव जी बोले, श्री रामचंद्र जी के मिथिलापुरी से तीन योजन आगे चले जाने पर नृपश्रेष्ठ दशरथ जी ने अत्यंत घोर अपशकुन देखे। तब उन्होंने वशिष्ठ जी को प्रणाम करके पूछा, मुनिश्रेष्ठ, क्या कारण है कि चारों ओर भयंकर अपशकुन दिखाई दे रहे हैं? तो वशिष्ठ जी ने कहा, इन अपशकुनों से किसी आगामी भय की सूचना होती है, किंतु साथ ही यह भी सूचित होता है कि फिर शीघ्र ही अभय प्राप्त होगा, क्योंकि देखो तुम्हारी दाईं ओर शुभ सूचक मृगगण जा रहे हैं। तो वशिष्ठ जी के ऐसा कहते ही बड़ा प्रचंड वायु चलने लगा। उसने धूल बरसाकर सबके नेत्रों को मूंद दिया। फिर उन्होंने चलते चलते तेज का पुंज अपने सम्मुख उपस्थित हुआ देखा। कोटि सूर्य प्रतिकाशम विद्युत्पुञ्जसमप्रभं तेजोराशिं ददर्शाथ जामदग्न्यं प्रतापवान्। नीलमेघनिभं प्रांशुं जटामण्डलमण्डितं धनुः परशुपाणिं च साक्षात् कालम् इवान्तकम्। कार्तवीर्यान्तकं रामं दृप्तक्षत्रियमर्दनं प्राप्तं दशरथस्याग्रे कालमृत्युमिवापरं तं दृष्ट्वा भयसन्त्रस्तो राजा दशरथस्तदा। अर्घ्यादिपूजां विस्मृत्य त्राहि त्राहीति चाब्रवीत्। दण्डवत् प्रणिपत्याह पुत्रप्राणं प्रयच्छ मे इति ब्रुवन्तं राजानमनादृत्य रघुत्तमम्। तो चलते चलते फिर उन्होंने करोड़ों सूर्यों के समान तेजस्वी, विद्युत पुंज के समान प्रभा संपन्न, महाप्रतापी, तेजो राशि, नील मेघ सी आभा वाले उन्नत काय, जटाजूटधारी, हाथ में धनुष और परशु लिए प्राणियों का नाश करने वाले साक्षात काल के समान परशुराम जी को आते देखा। उन्होंने देखा कि कार्तवीर्य का वध करने वाले और गर्वीले क्षत्रियों का मान मर्दन करने वाले परशुराम जी, जो दूसरे यमराज के समान हैं, महाराज दशरथ के सामने खड़े हैं। उस समय महाराज दशरथ उन्हें देखते ही भयभीत हो गए और अर्घ्य इत्यादि से उनकी पूजा करना भूल कर रक्षा करो रक्षा करो ऐसा कहकर पुकारने लगे और दंडवत प्रणाम करके बोले, हे प्रभु, मुझे मेरे पुत्र के प्राणों का दान दीजिए। उवाच निष्ठुरं वाक्यं क्रोधात् प्रचलितेन्द्रियः त्वं राम इति नाम्ना मे चरसि क्षत्रियाधम। द्वन्द्वयुद्धं प्रयच्छाशु यदि त्वं क्षत्रियोऽसि वै। पुराणं जर्जरं चापं भङ्क्त्वा त्वं कथसे मुधा। अस्मिंस्तु वैष्णवे चाप आरोपयसि चेद्गुणं तदा युद्धं त्वया सार्धं करोमि रघुवंशज। नो चेत् सर्वान् क्षत्रियान्तकरो ह्यहम् इति ब्रुवति वै तस्मिंश्चचाल वसुधा भृशम्। अन्धकारो बभूवाथ सर्वेषामपि चक्षुषाम्। रामो दाशरथिर्वीरो वीक्ष्य तं भार्गवं रुषा। तो इस प्रकार प्रार्थना करते हुए राजा की ओर कुछ भी ध्यान न देकर उन्होंने क्रोध से व्याकुल हो कठोर वाणी से रघुत्तम श्री रामचंद्र जी से कहा, अरे क्षत्रिय अधम, तू मेरे ही समान राम नाम से विख्यात होकर पृथ्वी में विचरता है। सो यदि तू वास्तव में क्षत्रिय है तो मेरे साथ द्वंद्व युद्ध कर, एक पुराने जीर्ण शीर्ण धनुष को तोड़कर व्यर्थ ही अपनी प्रशंसा कर रहा है। अरे रघुकुलोत्पन्न, यदि तू इस वैष्णव धनुष पर रौंदा चढ़ा देगा तो मैं फिर तेरे साथ युद्ध करूँगा, नहीं तो मैं अभी सबको मार डालूँगा, क्योंकि क्षत्रियों का अंत करना तो मेरा काम ही है। तो परशुराम जी के ऐसा कहने पर पृथ्वी बारंबार कांपने लगी और सबके नेत्रों के सामने अंधकार छा गया। धनुराच्छिद्य तद्धस्तादारोप्य गुणमञ्जसा तूणीराद् बाणमादाय सन्धाया कृष्य वीर्यवान्। उवाच भार्गवं रामं शृणु ब्रह्मन् वचो मम। लक्ष्यं दर्शय बाणस्य ह्यमोघो मम सायकः। लोकान् पादयुगं वापि वद शीघ्रं ममाज्ञया। अयं लोकः परो वाथ त्वया गन्तुं न शक्यते। एवं त्वं हि प्रकर्तव्यं वद शीघ्रं ममाज्ञया। एवं वदते श्रीरामे भार्गवो विकृताननः। तो तब फिर दशरथ नंदन वीरवर राम ने परशुराम जी की ओर रोषपूर्वक देखते हुए उनके हाथ से धनुष छीन लिया और उस पर अनायास ही रौंदा चढ़ाकर अपने तरकश से बाण निकालकर उस पर रखा और उसे खींचकर भृगुनंदन परशुराम जी से कहा, ब्राह्मण मेरी बात सुनिए, मेरा बाण अमोघ है, यह व्यर्थ नहीं जाता, इसके लिए शीघ्र ही लक्ष्य दिखाओ।
अपने पुण्य से जीते हुए लोक अथवा अपने चरण, इन दोनों में से मेरी आज्ञा से शीघ्र ही किसी एक को बताओ, उसी को इस बाण से बेध डालूँगा। अब तुम इस लोक या परलोक में कहीं नहीं जा सकते। अब तुम्हारे साथ मेरा जो कुछ कर्तव्य है वह तुम मेरी आज्ञा से शीघ्र ही बताओ। तो श्री रामचंद्र जी के ऐसा कहने पर भृगुनंदन परशुराम जी का मुख मलिन हो गया। संस्मरन् पूर्ववृत्तान्तमिदं वचनम् अब्रवीत्। राम राम महाबाहो जाने त्वां परमेश्वरं पुराणपुरुषं विष्णुं जगत्सर्गलयोद्भवं बाल्ये अहं तपसा विष्णुमाराधयितुमञ्जसा। चक्रतीर्थं शुभं गत्वा तपसा विष्णुमन्वहम्। अतोषयं महात्मानं नारायणमनन्यधीः। ततः प्रसन्नो देवेशः शङ्खचक्रगदाधरः। उवाच मां रघुश्रेष्ठ प्रसन्नमुखपङ्कजः। तो परशुराम जी ने जब श्री राम की वो बात सुनी तो उनका मुख मलिन हो गया, उन्हें कुछ पुराना याद आ गया। फिर उन्होंने उस पूर्व वृत्तांत को स्मरण कर यह कहा, हे राम, हे महाबाहो, मैंने आप परमेश्वर को जान लिया, पहचान लिया। आप साक्षात संसार की उत्पत्ति, स्थिति और प्रलय के कारण पुराण पुरुष भगवान विष्णु हैं। मैं बाल्यावस्था में तप के द्वारा विष्णु भगवान की आराधना करने के लिए अकस्मात परम पवित्र चक्रतीर्थ में पहुंचा और वहां प्रतिदिन अनन्य भाव से तपस्या करते हुए मैंने परमात्मा नारायण भगवान विष्णु को प्रसन्न किया। हे रघुश्रेष्ठ, उस समय शंख चक्र गदाधारी प्रसन्न वदन देवेश्वर विष्णु ने मुझसे प्रसन्न होकर कहा। श्री भगवान उवाच, उत्तिष्ठ तपसो ब्रह्मन् फलितं ते तपो महत्। मच्चिदंशेन युक्तस्त्वं जहि हैहय पुङ्गवम्। कार्तवीर्यं पितृहणं यदर्थं तपसहस्रमः। ततस्त्रिः सप्तकृत्वस्त्वं हत्वा क्षत्रियमण्डलम्। कृत्स्नां भूमिं कश्यपाय दत्त्वा शान्तिमुपावह।
त्रेतामुखे दाशरथिर्भूत्वा रामोऽहमव्ययः। उत्पत्स्ये परया शक्त्या तदा द्रक्ष्यसि मां ततः। मत्तेजः पुनरादास्ये त्वयि दत्तं मया पुरा। तदा तपश्चरन् लोके तिष्ठ त्वं ब्रह्मणो दिनम्। इत्युक्त्वान्तर्दधे देवस्तथा सर्वं कृतं मया। तो अब बताते हैं परशुराम जी की भगवान विष्णु ने उनसे क्या कहा जब उन्होंने तपस्या करके उन्हें प्रसन्न कर लिया था। तो भगवान विष्णु बोले कि हे ब्राह्मण, तपस्या छोड़कर खड़े हो जाओ, तुम्हारा महान तप सफल हो गया है। तुम मेरे चिदंश से युक्त होकर जिसके लिए यह तपस्या करने का कष्ट उठाया है, उस पितृघाती है है श्रेष्ठ कार्तवीर्य का वध करो। और फिर 21 बार समस्त क्षत्रियों को मारकर संपूर्ण पृथ्वी कश्यप जी को दे शांति लाभ करो। मैं अविनाशी परमात्मा त्रेता युग में दशरथ के यहाँ राम नाम से जन्म लूँगा। उस समय मेरी परम शक्ति सीता के सहित तुम मुझे देखोगे। तब सबसे पहले इस समय दिया हुआ अपना तेज मैं फिर से ग्रहण कर लूँगा। तब से तुम तपस्या करते हुए कल्पांत पर्यंत पृथ्वी पर ही रहोगे, चिरंजीवी हो जाओगे। ऐसा कहकर भगवान विष्णु अंतर्ध्यान हो गए और मैंने जैसा उन्होंने कहा था वैसा ही किया। स एव विष्णुस्त्वं राम जातोऽसि ब्रह्मणार्थितः, मयि स्थितं तु त्वत्तेजस्त्वयैव पुनराहृतम्। अद्य मे सफलं जन्म प्रतीतोऽसि मम प्रभो। ब्रह्मादिभिरलभ्यस्त्वं प्रकृतेः पारगो मतः। त्वयि जन्मादिशंभावा न सन्त्यज्ञानसम्भवाः। निर्विकारोऽसि पूर्णस्त्वं गमनादिविवर्जितः। यथा जले फेन जालं धूमो वह्नौ तथा त्वयि। त्वदाधारा त्वद्विषया माया कार्यं सृजत्यहो। यावन्मायावृता लोकास्तावत्त्वां न विजानते।
विद्या विद्या विरोधिनी। तो आगे कह रहे हैं परशुराम जी तो मैंने आपको पहचान लिया है, हे राम, आप वही विष्णु हैं। ब्रह्मा की प्रार्थना से आपने जन्म लिया है और आपका जो तेज मुझमें स्थित था वह आज आपने फिर ले लिया। हे प्रभु, आज मेरा जन्म सफल हो गया, जो मैंने आपको पहचान लिया, क्योंकि आप तो ब्रह्मा आदि से भी अप्राप्य और प्रकृति से भी परे माने गए हैं। आप में अज्ञान जन्य जन्म आदि ये छह भाव विकार नहीं है, तथा आप गमन आदि से रहित निर्विकार और पूर्ण हैं। अहो, जल के फेन समूह और अग्नि के धुएँ के समान आपके आश्रित और आप ही को विषय करने वाली माया नाना प्रकार के विचित्र कार्यों की रचना करती है। मनुष्य जब तक माया से आवृत रहता है तब तक आपको जान नहीं सकता। तो विद्या की विरोधिनी यह अविद्या जब तक विचार नहीं किया जाता तभी तक रहती है। अविद्याकृत देहादि संघाते प्रतिबिंबिता चिच्शक्तिर्जीवलोके अस्मिन् जीव इत्यभिधीयते। यावद्देहमनः प्राणबुद्ध्यादिष्वभिमानवान् तावत् कर्तृत्व भोक्तृत्व सुख दुःखादिभाग् भवेत्। आत्मनः संसृतिर्नास्ति बुद्धेर्ज्ञानं न जात्विति। अविवेकाद्वयं युक्त्वा संसारीति प्रवर्तते। जडस्य चित्समायोगाच्चित्त्वं भूयाच्चित्तेस्तथा। जडसङ्गाद् जडत्वं हि जलाग्न्योर्मेलनं यथा। यावत् त्वत्पादभक्तानां सङ्गसौख्यं न विन्दति तावत् संसारदुःखौघान्न निवर्ते नरः सदा। तत्सङ्गलब्धया भक्त्या यदा त्वां समुपासते तदा माया शनैर्याति तानवं प्रतिपद्यते। ततस्त्वज्ञानसम्पन्नः सद्गुरुस्तेन लभ्यते। वाक्यज्ञानं गुरोर्लब्ध्वा त्वत्प्रसादात् विमुच्यते।
आगे कहते हैं परशुराम जी की अविद्या जन्य देह आदि संघातों में प्रतिबिंबित हुई चित्त शक्ति ही इस जीवलोक में जीव कहलाती है। यह जीव जब तक देह, मन, प्राण और बुद्धि आदि में अभिमान करता है, तभी तक कर्तृत्व, भोक्तृत्व और सुख दुख आदि को भोगता रहता है। वास्तव में आत्मा में जन्म, मरण इत्यादि संसार की कोई भी अवस्था है ही नहीं और बुद्धि में कभी ज्ञान शक्ति नहीं है। अविवेक से इन दोनों को मिलाकर जीव अपने आप को मैं संसारी हूँ ऐसा मानकर संसार के कर्मों में प्रवृत्त हो जाता है। जल और अग्नि का मेल होने से जैसे जल में उष्णता और अग्नि में शीतलता, शांतता उत्पन्न हो जाती है, आग बुझ जाती है और जल गर्म हो जाता है। उसी प्रकार जड़ बुद्धि का चेतन आत्मा से संयोग होने से उसमें चेतनता और चेतन आत्मा का जड़ बुद्धि से संयोग होने से उसमें कर्तृत्व और भोक्तृत्व आदि जड़ता प्रकट हो जाती है। जड़ और चेतन के संयोग से ही पैदा होते हैं शरीर और उन शरीरों के कर्म, और उसके बाद फिर निरंतर कर्मों का एक चक्र। हे राम, जब तक मनुष्य आपके चरण कमलों में भक्तों का संग सुख निरंतर अनुभव नहीं करता, तब तक संसार के दुख समूह से पार नहीं होता। जब वह भक्तजनों के संग से प्राप्त हुई भक्ति द्वारा आपकी उपासना करता है, तब आपकी माया शनैः शनैः धीरे धीरे चली जाती है और फिर वह क्षीण होने लगती है और फिर उस साधक को आपके ज्ञान से संपन्न सद्गुरु की प्राप्ति होती है और उन सद्गुरुदेव से महावाक्य का बोध पाकर, महावाक्य को जानकर वो आपकी कृपा से मुक्त हो जाता है। तस्मात् त्वद्भक्तिहीनानां कल्पकोटि शतैरपि न मुक्तिशङ्का विज्ञानशङ्का नैव सुखं तथा। अतस्त्वत्पादयुगले भक्तिर्मे जन्म जन्मनि स्यात् त्वद्भक्तिमतां सङ्गो विद्यायाभ्यां विनश्यति। लोके त्वद्भक्तिनिरतास्त्वद्धर्मामृतवर्षिणः पुनन्ति लोकमखिलं किं पुनः स्वकुलोद्भवान्। नमोऽस्तु जगतां नाथ नमस्ते भक्तिभावन। नमः कारुणिकानन्त रामचन्द्र नमोऽस्तु ते। देव यद्यत्कृतं पुण्यं मया लोकजिगीषया तत्सर्वं तव बाणाय भूयाद्राम नमोऽस्तु ते। ततः प्रसन्नो भगवान् श्रीरामः करुणामयः। प्रसन्नोऽस्मि तव ब्रह्मण्यत्ते मनसि वर्तते। दास्ये तदखिलं कामं वा कुरुष्वात्र संशयम्। ततः प्रीतेन मनसा भार्गवो राममब्रवीत्। आगे बोले परशुराम जी, इसलिए आपकी भक्ति से शून्य पुरुषों को सौ करोड़ कल्पों में भी मुक्ति अथवा ब्रह्म ज्ञान प्राप्त होने की संभावना नहीं है। इसीलिए उन्हें वास्तविक सुख मिलने की भी कोई संभावना नहीं है। अतः मैं यही चाहता हूँ कि जन्म जन्मांतर में आपके चरण युगल में मेरी भक्ति हो और मुझे आपके भक्तों का संग मिले, क्योंकि इन्हीं दोनों साधनों से अविद्या का नाश होता है। संसार में आपकी भक्ति में तत्पर और भगवत धर्म रूप अमृत की वर्षा करने वाले भक्त जन संपूर्ण लोक को पवित्र कर देते हैं। फिर वे अपने कुल में उत्पन्न हुए पुरुषों को पवित्र कर देते हैं। इसमें तो कहना ही क्या है। हे जगन्नाथ, आपको नमस्कार है। हे भक्ति भावन, आपको नमस्कार है। हे करुणामय, हे अनंत, आपको नमस्कार है। हे रामचंद्र, आपको बारंबार नमस्कार है। हे देव, मैंने पुण्यलोक प्राप्ति के लिए जो कुछ पुण्य कर्म किए हैं वे सब आपके इस बाण के लक्ष्य हों। हे राम, आपको नमस्कार है। तब करुणामय भगवान श्री रामचंद्र ने प्रसन्न होकर कहा, हे ब्राह्मण, मैं प्रसन्न हूँ। तुम्हारे हृदय में जो जो कामनाएँ हैं उन सभी को मैं पूर्ण करूँगा, इसमें संदेह मत करना। तब परशुराम जी ने प्रसन्न चित्त होकर श्री राम से कहा, यदि मे अनुग्रहो राम त्वास्ति मधुसूदन, त्वद्भक्तसङ्गस्त्वत्पादे दृढा भक्तिः सदास्तु मे। स्तोत्रमेतत् पठेद्यस्तु भक्तिहीनोऽपि सर्वदा, त्वद्भक्तिस्तस्य विज्ञानं भूयादन्ते स्मृतिस्तव। तथेति राघवेणोक्तः परिक्रम्य प्रणम्य तं पूजितस्तदनुज्ञातो महेन्द्राचलमन्वगात्। राजा दशरथो हृष्टो रामं मृतमिवागतम् आलिङ्ग्यालिङ्ग्य हर्षेण नेत्राभ्यां जलमुत्सृज। ततः प्रीतेन मनसा स्वस्थचित्तः पुरं ययौ। रामलक्ष्मणशत्रुघ्नभरतादेव सम्मिताः। स्वां स्वां भार्यामुपादाय रेमिरे स्वस्वमन्दिरे। मातापितृभ्यां संहृष्टो रामः सीतासमन्वितः। रेमे वैकुण्ठभवने श्रिया सह यथा हरिः। तो परशुराम जी बोले श्री राम से, हे मधुसूदन राम, यदि आपकी मेरे ऊपर कृपा है तो मुझे सदा आपके भक्तों का संग रहे और आपके चरण कमलों में मेरी सुदृढ़ भक्ति हो, तथा कोई भक्तिहीन पुरुष भी यदि इस स्तोत्र का पाठ करे तो उसे सर्वदा आपकी भक्ति प्राप्त हो और ज्ञान प्राप्त हो तथा अंत समय में आपकी स्मृति, आपकी याद बनी रहे। तदनंतर रघुनाथ जी के ऐसा ही हो इस प्रकार कहने पर परशुराम जी ने उनकी परिक्रमा कर उन्हें प्रणाम किया और उनसे पूजित हो उनकी आज्ञा से महेंद्र पर्वत पर चले गए। राजा दशरथ ने राम को मानो मृत्यु से लौटे हुए समझ अत्यंत हर्ष से बारंबार आलिंगन किया और नेत्रों से आनंद अश्रुओं की वर्षा करने लगे। तदनंतर वे सब प्रसन्न चित्त से अपनी अयोध्यापुरी में आए। वहां पहुंचकर राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न अपनी अपनी पत्नियों के साथ देवताओं के समान अपने अपने महलों में रमण करने लगे। सीता के सहित श्री रामचंद्र जी अपने पिता माताओं का आनंद बढ़ाते हुए इस प्रकार रमण करने लगे जैसे वैकुंठ लोक में भगवान विष्णु लक्ष्मी के साथ विहार करते हैं। युधाजिन्नाम कैकेयी भ्राता भरतमातुलः भरतं नेतुमागच्छत् स्वराज्यं प्रीतिसंयुतः। प्रेषयामास भरतं राजा स्नेहसमन्वितः शत्रुघ्नं चापि सम्पूज्य युधाजितमरिन्दमम्।
कौसल्या शुशुभे देवी रामेण सह सीतया। देवमातेव पौलोम्या शच्या शक्रेण शोभना। साकेते लोकनाथ प्रथित गुणगणो लोकसङ्गीतकीर्तिः। श्रीरामः सीतयास्ते अखिल जननी करानन्दसन्दोहमूर्तिः। नित्यश्रीर्निर्विकारो निर्वधि विभवो नित्यमाया निरासो माया कार्यानुसारी मनुज इव सदा भाति देवोऽखिलेशः। तो अब सब लौट आए हैं। दशरथ जी अपने पुत्रों सहित, पुत्र वधुओं सहित अयोध्या सब प्रसन्न चित्त हैं, अपने अपने महलों में रमण करते हैं, आनंद से विहार करते हैं। तभी एक दिन कैकेयी के भाई भरत जी के मामा युधाजित भरत को प्रीतिपूर्वक अपने यहाँ ले जाने के लिए आ गए। शत्रुदमन महाराज दशरथ ने भी युधाजित का सत्कार कर उनके स्नेहवश भरत और शत्रुघ्न को उनके साथ भेज दिया। तदुपरांत देवी कौशल्या राम और सीता के सहित इस प्रकार सुशोभित हुई जैसे पुलोम पुत्री शची और इंद्र के सहित देव माता अदिति शोभायमान होती हैं, जिनके गुण गण ब्रह्मा आदि सकल लोकपालों में प्रसिद्धि है, जिनकी कीर्ति संपूर्ण लोकों में गाई जाती है, जो सारे मनुष्यों के आनंद समूह की मूर्ति हैं, जो नित्य शोभा धाम निर्विकार अनंत वैभव और सदा मायातीत होकर भी माया कार्यों का अनुसरण करते हुए सदा मनुष्य के समान प्रतीत होते हैं। वे अखिलेश्वर भगवान राम सीता जी के साथ यानी अयोध्या धाम में विराजने लगे। तो यहाँ पर समाप्त होता है बालकांड से सातवां सर्ग। इति श्रीमद् अध्यात्म रामायणे उमा महेश्वर संवादे बालकांडे सप्तमः सर्गः। और इसके साथ ही बालकांड भी यहाँ पर समाप्त होता है। अगली बार लौटूँगी लेकर अयोध्या कांड से प्रथम सर्ग। प्रतीक्षा कीजिएगा। जय श्री सीताराम, जय भारत।